ध्वनिर्वर्णापदं वाक्यमित्यास्पदचतुष्टयम्। यस्याः सूक्ष्मादिभेदे वाग्देवीं तामुपास्महे।
Madhya Pradesh Bhoj मुक्त विश्वविद्यालय का इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC प्रस्तुत करता है समाजशास्त्र विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम Pratikatmak Antahkriyavaad। ये कार्यक्रम M.A समाजशास्त्र के प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए द्वितीय प्रश्न पत्र सामाजिक अनुसंधान की विधियां की दूसरी इकाई पर आधारित है। इस कार्यक्रम की विषय विशेषज्ञ हैं Dr. Madhavi Lata Dubey. कार्यक्रम का ध्वनि मुद्रण, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया है अमर बहादुर यादव ने। तो साथियों, आइए सुनते हैं ध्वनि कार्यक्रम Pratikatmak Antahkriyavaad।
Madhya Pradesh Bhoj मुक्त विश्वविद्यालय की M.A समाजशास्त्र की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम सामाजिक अनुसंधान की एक पद्धति Pratikatmak Antahkriyavaad के संबंध में चर्चा करने जा रहे हैं। इस सिद्धांत के पीछे क्या-क्या आज के इस व्याख्यान में हम समझ सकेंगे, पहले हम इस पर चर्चा करें। स्नातक स्तर की कक्षाओं में और सामाजिक अनुसंधान के प्रश्न पत्र में आपने समाज को समझने के विविध उपागम और पद्धतियों को जाना होगा, तो उनसे किस तरह Pratikatmak Antahkriyavaad का जो उपागम है वह किस तरह भिन्न है, इसकी आवश्यकता क्यों हुई, किस तरीके से यह समाज को समझने पर बल देता है, Pratikatmak Antahkriyavaad को समझने के लिए किन-किन संदर्भों को जानना आवश्यक होगा और इसकी समीक्षा भी हमें करना होगी। तो आज के इस व्याख्यान में हम यह जानने का प्रयास करेंगे कि परंपरागत अनुसंधान की पद्धतियां क्या रही हैं, उनसे कैसे Pratikatmak Antahkriyavaad भिन्न है और क्या है Pratikatmak Antahkriyavaad।
विद्यार्थियों, आप अपने अब तक के जो पाठ्यक्रम के अनुरूप आपने ज्ञान अर्जित किया, उसमें आपने भली भांति यह समझा होगा कि शास्त्रीय समाजशास्त्रीय परंपरा अध्ययन की एक ऐसी पद्धति को विकसित करने पर बल देती रही है, जिसमें समाज का विस्तृत अध्ययन करके कुछ निष्कर्ष निकाले जाते और उन निष्कर्षों को सिद्धांत के रूप में प्रयोग करके कुछ अनुमानों की पुष्टि तथ्य के आधार पर करने के पश्चात पूरे समाज पर उन्हें लागू किया जाता रहा है। उदाहरण के लिए आपने पढ़ा होगा समाजशास्त्री Emile Durkheim, Auguste Comte, Max Weber, Marx, Parsons इत्यादि। सभी शास्त्रीय परंपराएं संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम पर बल देती रही हैं। इसके साथ ही समाज के ऊपर, समाज के एक बड़े हिस्से पर जो अनुसंधान करके अवधारणाओं को विकसित किया गया, उनके आधार पर निष्कर्ष निकालने का तरीका समाज में प्रचलित रहा। लंबे समय तक अनुसंधान की इस पद्धति को हम सामान्य रूप से एक उपागम के रूप में निगमनात्मक उपागम कह सकते हैं। तो क्या रहा यह उपागम? आपने अपने पिछले अध्ययनों में जाना होगा कि बाहर से व्यक्ति का व्यवहार, समाज की संस्थाएं, संस्कृति, संगठन, संरचना की इकाइयां व्यक्ति के व्यवहार को प्रभावित करती हैं और पूरा समाज एक सावयव की तरह है, जिसमें अलग-अलग इकाइयां यानी उसके अलग-अलग अंग हैं जो एक दूसरे के ऊपर निर्भर हैं और इसके आधार पे उनकी भूमिकाओं को परस्पर निर्भरता के क्रम में जान के जो निष्कर्ष प्राप्त किए जाते रहे हैं उनके आधार पर सिद्धांतों को बनाया गया। उदाहरण के लिए समाजशास्त्री इमाइल दुर्खीम ने कहा कि व्यक्ति स्वयं आत्महत्या नहीं करता, बल्कि आत्महत्या एक सामाजिक तथ्य है। व्यक्ति को किसी व्यवहार को करने के लिए समाज में बाध्यताकारी व्यवहार होता है। ठीक इस तरीके की जो चिंतन की परंपरा विकसित होती रही 19वीं शताब्दी में, इसके उत्तरार्ध में हम देखते हैं कि अमेरिकन समाजशास्त्रियों के एक दल ने, उसमें मीड, ब्लूमर, कूले, इत्यादि का नाम हम ले सकते हैं। इन्होंने एक नया विचारधारा विकसित की और यह कहा कि अध्ययन का यह तरीका जिसमें हम समाजशास्त्र को अन्य प्राकृतिक विज्ञानों की तरह मानते हैं, उचित नहीं है, क्योंकि व्यक्ति समाज की इकाई है और हमें व्यक्ति को केंद्रित करके अध्ययन करना आवश्यक होना चाहिए। हर एक व्यक्ति एक दूसरे के साथ जब व्यवहार करता है तो उसके व्यवहार करने का ढंग, उसकी सोच अलग होती है, गतिशील होती है। एक निश्चित क्रम में हम कुछ पूर्व अनुमानों के आधार पर निकाले गए जो निष्कर्ष हैं, उनके आधार पर सभी के व्यवहार को एक जैसा नहीं आंक सकते। विद्यार्थियों, आप स्वतः इस बात को समझ सकते हैं कि समाज में सहयोग, संघर्ष की भावना अलग-अलग मौजूद होती है, अलग-अलग व्यक्ति का व्यवहार होता है और कभी हम इस बात पर भी चिंतन करते हैं कि कोई भी मनुष्य वैसा व्यवहार क्यों करता है जैसा कि वो करता है। तो हमारे दिमाग में इस तरीके के कई प्रश्न आते हैं कि व्यक्ति अपनी भूमिकाओं का निर्वाह अलग-अलग ढंग से कैसे करता है। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का जो उपागम है वह इसी बात को केंद्रित करके हमें इस तथ्य की ओर ले जाता है कि समाज को यदि हमें समझना है तो हमें व्यक्ति को केंद्र में रखकर समाज को समझना होगा। तो आप समझ सके हैं कि परंपरागत जो तरीका था अध्ययन का, उसका आधार था संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम, प्रत्यक्षवादी उपागम पद्धति जो विज्ञानों से हमने ली, यानी हमने समाज में निर्धारित संरचना के पूर्व निर्धारित कार्यों की कल्पना की कि कोई भी इकाई है तो वह ऐसा ही काम करेगी और उसके आधार पर हमने अध्ययन करने की परंपरा को विकसित किया। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद एक नया उपागम है और व्यक्ति को समाज के केंद्र में रखकर व्यक्ति के विचार, व्यवहार और अंतःक्रिया के आधार पर समाज को समझने पर बल देता है। तो आइए अब हम इस बात को जानना चाहेंगे कि प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद किन किन संदर्भों या अवधारणाओं से मिलकर तैयार हुआ है। क्या संदर्भ या अवधारणाएं हैं? जैसा कि मैंने आपसे पूर्व में कहा कि मीड ने इस उपागम में अपना विशेष योगदान दिया।
उनकी एक पुस्तक जो काफ़ी चर्चित हुई, mind self and society. Mind self and society में उन्होंने प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद को समझाने के लिए कुछ अवधारणाओं का जिक्र किया, जिनकी चर्चा हम आपसे करना चाहेंगे। सबसे पहली बात तो यह कि मन मन क्या है? प्रकृति में जितने भी प्राणी हैं उनका मस्तिष्क होता है, लेकिन मन एक सामाजिक निर्मिति है। मीड का यह मानना है कि मन समाज में कैसे तैयार होता है, कैसे हमारे अंदर संवेग, आवेग, भाव इनका निर्माण होता है और हम कैसे किसी चीज़ का प्रतीकात्मक अर्थ लेते हैं, यह सब समाज में ही संभव है। और हम ऐसा क्यों कर पाते हैं, इसके लिए उन्होंने बताया कि विचार हमारी अंतःक्रिया का आधार होते हैं। यानी दूसरा हमारे बारे में क्या सोच रहा है, हम दूसरे के बारे में क्या सोच रहे हैं, जब इस तरीके के विचार आते हैं तो वे विचार हमारी अंतःक्रिया का आधार बनते हैं। अंतःक्रिया का अभिप्राय तो आप जानते ही होंगे, जब हम एक दूसरे से परस्पर निरंतर व्यवहार करते हैं उद्देश्य को लेकर, तो हमारे बीच अंतःक्रिया स्थापित होती है। तो अंतःक्रिया की एक प्रक्रिया निरंतर समाज में जब चलती है तो हम समाज को भी उसी भांति समझते हैं। इसलिए अंतःक्रियावाद जो प्रतीकात्मक विचार को लेकर उपागम विकसित हुआ, उसमें विद्वानों का यह मत है कि यह एक गतिशील निरंतरता है। गतिशील इसलिए क्योंकि हमारे विचार सदैव एक जैसे नहीं होते। हम जैसा अनुभव करते हैं उसके अनुरूप हमारे विचारों में भी बदलाव आने लगता है। तो जो विचार हम ग्रहण करते हैं या हम अपने दिमाग में बनाते हैं किसी भूमिका को लेके, किसी व्यवहार को लेके, उनके पीछे प्रतीकों की एक व्यवस्था होती है, ऐसा मीड का कहना था। प्रतीक यानी जब बच्चा जन्म लेता है तो उस अवस्था में ही एक झुंझुना यदि बजाया जाए तो उसका भी उसके दिमाग में एक अर्थ विकसित होता है। धीरे धीरे हंसने, रोने, खाने पीने, चलने, उठने बैठने, कपड़े पहनने, रंग, इन सब के बारे में उसकी धारणाएं विकसित होने लगती हैं और उनके साथ ही भाषा का भी अपना एक महत्व है। जैसे ही हम किसी को संबोधित करते हैं तो उन शब्दों का भी एक आशय उसके पीछे होता है। तो प्रतीक किसी अवधारणा विशेष को हम किसी चिन्ह को ही प्रतीक न माने, बल्कि प्रतीक कोई वस्तु, कोई विचार, भाषा या ऐसी कोई चीज़ जो हमारे मन को प्रभावित करती है और उससे हमारा एक अर्थ हम उसका लेते हैं उस वस्तु का, और फिर इसके बाद हम उसके अनुरूप व्यक्तियों से व्यवहार करते हैं। तो प्रतीक जब हमें हमारे व्यवहार में आचरण के तरीके में आने लगते हैं तो मीड का यह कहना है कि व्यक्ति का आत्म विकसित होता है। यह आत्म क्या है? आत्म का अर्थ यह है कि व्यक्ति स्वयं अपनी क्रिया के लिए एक वस्तु हो सकता है, यानी व्यक्ति खुद अपने को पहचानता है कि वह क्या कर रहा है और बाहर की जो प्रेरणाएं हैं, उत्प्रेरणाएं हैं, उनके प्रति उसका प्रत्युत्तर क्या होगा, कैसे वह रिएक्ट करेगा। यह जब वह जान लेता है तब उसके आत्म का विकास होता है। यानी प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद को हमें समझना है तो हम इन सब अवधारणाओं से भलीभांति परिचित हो सकेंगे, तभी हम इस उपागम को समझ सकते हैं। मन जो समाज में तैयार होता है, विचार जो अंतःक्रिया का आधार होते हैं, प्रतीक जिनको हम अलग-अलग अर्थों में लेते हैं। जैसे हम सभी रंग के आधार पर अपनी धारणाएं बना चुके हैं, जैसे हम हंसना, रोना, खुश होना, दुखी होना, इन सब अवसरों के प्रतीकों को समझते हैं। इसी तरह से भाषा में सम्मानजनक, अपमानजनक शब्दों के अर्थ को भी हम ले सकते हैं। तो कैसे हमारी भूमिकाएं एक दूसरे के साथ व्यवहार करते हुए हमारे आत्म को विकसित करने में मदद करती हैं, इसके बारे में हमने इन संदर्भों को जानना आवश्यक समझा। अब हम आपको बताना चाहेंगे कि मीड ने किस तरीके से यह बतलाने का प्रयास किया कि व्यक्ति कैसे समाज में अपनी भूमिकाओं का निर्वाह करता है और अलग-अलग व्यक्ति की अंतःक्रिया अलग-अलग क्यों होती है। मीड ने यह माना कि मैं, मुझे और मेरे, यदि हम इन शब्दों की अलग-अलग व्याख्या करें तो हमें समाज में इस बात को समझने में मदद मिलती है कि कोई भी व्यक्ति समाज में एक दूसरे के साथ जो अंतःक्रिया कर रहा है वह किस तरीके से हो रही है। देखिए, मीड का यह मानना था कि जो आत्म है उसका विकास तीन स्तर पे होगा। सबसे पहला तो अनुकरण का स्तर, दूसरा खेल स्तर और तीसरा क्रीड़ा स्तर। अनुकरण का स्तर वह स्तर होता है जब बच्चा परिवार में जन्म लेता है और जैसे जैसे उसकी आयु बढ़ती है तो वह अपने परिवार में माता पिता, भाई बहन, इन सब की भूमिकाओं के निकट संपर्क में आता है और यह जानता है कि अमुक पद पर व्यक्ति की भूमिका क्या है। धीरे धीरे जैसे उसकी आयु थोड़ी और बड़ी होती है, वह खेल खेल में इन भूमिकाओं को निभाने लगता है और कभी अपने नाटक में या खेल में अलग अलग भूमिकाओं को निभाकर वह यह देखने की कोशिश करता है कि किस तरीके से व्यवहार किया जाता है। भावी जीवन में वह उन भूमिकाओं को निभाने के लिए तत्पर हो जाता है और जब उसे अंतःक्रिया करना होती है तब उसे अलग अलग भूमिकाओं के अनुरूप आचरण भी करना होता है। तो यह वह स्थिति है जिसमें उसका आत्म परिपक्व तरीके से विकसित हो जाता है। कर्ता उसके बारे में यह जानने लगता है कि दूसरे उसे क्या महसूस कर रहे हैं। जैसे यदि कोई आपसे कहे कि आप ईमानदार हैं, तो कहने से ईमानदार होना अलग बात है। आप सोचें कि आप बहुत ईमानदार हैं, यह भी अलग बात है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति आपसे कहता है कि आपके इस कार्य से आपकी ईमानदारी का परिचय मिला और इससे हमें यह फायदा हुआ, तब आपका आत्म विकसित हो जाता है और आप अपने आप को ईमानदार समझने लगते हैं। तो मैं, मुझे और मेरे, मैं के बारे में कर्ता जो भी व्यक्ति है वह अपनी स्थिति को जानता तो है, लेकिन मुझे की स्थिति तब आती है जब वह दूसरों की तुलना में दूसरों के बारे में अपने को जानता है। और जो तीसरी स्थिति है उसमें उसका सामान्यीकृत अर्थ विकसित हो जाता है, जैसा कि हमने आपसे एक उदाहरण के रूप में बतलाया कि जब आपकी भूमिकाओं से यह स्पष्ट होने लगता है कि आपने अपनी भूमिका को निभाते वक्त, अंतःक्रिया करते वक्त क्या ऐसा किया कि दूसरों ने उसका वह अर्थ लिया जो एक सामान्यीकृत अर्थ है। यानी आप परिश्रमी हैं, आप महसूस करते हैं, दूसरा कहता है परिश्रमी है, आपको समझ में आता है, लेकिन आपको कब ज़्यादा समझ में आएगा? जब आपकी भूमिका में परिश्रम की बात की पुष्टि हो जाती है। तो इस तरीके से मीड ने मनोवैज्ञानिक स्थिति को समझाने का प्रयास किया। मीड के एक विद्यार्थी हर्बर्ट ब्लूमर, हर्बर्ट ब्लूमर ने एक किताब लिखी सिंबॉलिक इंटरैक्शनिज्म और एक दूसरी पुस्तक मैन एंड सोसाइटी। इसमें इन्होंने अपने गुरु की बातों को आगे बढ़ाया और काफ़ी चर्चित हुआ उनका यह शब्द। तभी इसके नाम से उनकी जो पुस्तक थी सिंबॉलिक इंटरैक्शनिज्म, उसी के नाम से ही एक संप्रदाय विकसित हो गया कि इस आधार पर हमें समाज को समझना चाहिए। विद्यार्थियों, जैसा कि मैंने आपसे पूर्व में कहा कि शास्त्रीय अध्ययन की जो परंपरा थी उसके विपरीत में यह पद्धति या उपागम विकसित हुआ। तो हर्बर्ट ब्लूमर भी परंपरागत तरीका, जो वैज्ञानिक तरीका था, प्रत्यक्षवादी तरीका था, उसके विपरीत अध्ययन पर बल देते रहे। इन्होंने यह कहा कि हमें प्रतीकों को एक संदर्भ में देखना होगा। मैं एक छोटा सा उदाहरण आपको देना चाहूँगी। जैसे एक कुर्सी है, यदि किसी ऑफिस के दरवाज़ा जो है मुख्य द्वार, इसके बाहर यदि कुर्सी है तो आप उसका क्या अर्थ लेंगे कि वह उस मुख्य द्वार से प्रवेश करने की अनुमति देखरेख के लिए एक चपरासी वहाँ बैठता है उस कुर्सी पे। यदि वह कुर्सी अंदर है कक्ष में, लेकिन वह जो टेबल है उसके सामने है, तो आपको यह समझ में आएगा कि संपर्क में आए हुए लोग या कर्मचारियों के लिए वह जगह है। टेबल के उस तरफ जो मुख्य कुर्सी होगी उस कुर्सी की स्थिति बदली है। कुर्सी तीन जगह अलग अलग रख दीजिए तो तीनों प्रतीकों का अर्थ बदल जाता है। यानी एक जगह आपको समझ में आएगा यह बॉस की कुर्सी है, मुख्य अधिकारी की है। एक जगह आपको समझ में आएगा यहाँ किसको बैठना है। अपने आप अपनी भूमिकाओं को समझ पाएंगे कि आपको कहाँ स्थान है आपका। तो प्रतीक व्यक्ति की भूमिकाओं के पीछे छुपे अर्थ को स्पष्ट करते हैं। ब्लूमर ने यह कहा कि किसी भी वस्तु में निहित अर्थ, प्रतीक में निहित अर्थ हमारी भूमिकाओं को निर्धारित या तय करने में मददगार होता है। तो उन्होंने इस तरीके से इस विधि को विकसित करने पर बल दिया कि हमें प्रतीकों के माध्यम से व्यक्तियों के बीच होने वाली भूमिकाओं को समझने पर बल देना चाहिए, न कि सावयवी आधार पर, प्रत्यक्षवादी आधार पर या संरचनात्मक प्रकार्यात्मक उपागम के आधार पर। इसी तरीके से आगे और भी इस सिद्धांत में अलग-अलग विचार प्रदर्शित किए गए। एक और मनोवैज्ञानिक फ्रायड का नाम आप जानते होंगे। फ्रायड ने व्यक्ति के व्यवहार को मन की अवस्थाओं के अनुरूप बतलाया। उन्होंने कहा कि जैसा कि आप जानते हैं कि हर एक व्यक्ति का व्यवहार अलग-अलग होता है, तो फ्रायड ने इसको कैसे समझाया? उन्होंने कहा कि इद, ईगो और सुपर ईगो, इद, अहम, पराहम, यह जो तीन स्थितियां हैं इनमें व्यक्ति का व्यवहार अलग-अलग होता है। इद में व्यक्ति तात्कालिक रूप से अपनी इच्छाओं को संतुष्ट करने के बारे में सोचता है।
ईगो में जो अहम है, इसमें व्यक्ति यह तो सोचता है कि उसकी इच्छाएं पूरी होना चाहिए, लेकिन अन-, दूसरे लोग उसके बारे में क्या सोच रहे हैं इस पर भी वह विचार करता है। और जो तीसरी स्थिति है, इसमें व्यक्ति यह सोचता है कि उसके द्वारा किया जाने वाला यह व्यवहार क्या उचित है या उचित नहीं है। मान लीजिए किसी पुस्तकालय में एक विद्यार्थी पहुंचता है और उसे संदर्भ के रूप में एक पुस्तक के कुछ खास पन्नों की बेहद आवश्यकता है। पहली स्थिति में वह क्या करेगा, चुपके से देखेगा कि किसी ने उसे देखा नहीं है और उन पेजों को वो फाड़ लेगा। तात्कालिक रूप से उसने अपनी आवश्यकता को पूरी किया। दूसरी स्थिति में उसे लगेगा कि नहीं, दूसरे अगर देख लेंगे तो क्या होगा, तो वह कोशिश करता है कि उस स्थिति को ठीक करे, यानी दूसरे उसे अपमानित न कर पाए, इससे बचने का वह प्रयास करता है। सोचता है कि हम इन कागजों से अपना काम पूरा कर लें और इसके बाद इस किताब को सुरक्षित रख दें, उन पेजों को हटा दें वहां से, ताकि कोई उसे समझ न पाए। तीसरी स्थिति में वह सोचता है कि नहीं, इन पृष्ठों के साथ उस पूरी किताब की उपयोगिता है और मेरी तरह किसी और व्यक्ति को भी इस उपयोगिता को पूरा करना होगा, तो वह उन पृष्ठों को वापस उस पुस्तक में लगाता है और बाकायदा सेल्फ में जमा देता है। तो इस तरीके से व्यक्ति का जो व्यवहार है वह अलग-अलग भूमिकाओं में होता है। और यह भूमिकाएं अलग-अलग क्यों होती हैं? क्योंकि जो मन है, जिसकी चर्चा मैंने आपसे पूर्व में की, वह समाज में निर्मित होता है। समाजीकरण की प्रक्रिया में हम क्या सीख पाते हैं? क्या तात्कालिक आवश्यकताओं की संतुष्टि चाहते हैं या हम दूसरों के बारे में भी सोचते हैं? तो हमारी भूमिकाएं अलग-अलग होती हैं। एक और विचारक कूले, कूले ने आत्मदर्पण दर्शन की बात की। उन्होंने यह कहा कि दूसरे हमारे बारे में क्या सोचते हैं, हम अपनी भूमिकाओं को उसी तरीके से निभाने का प्रयास करते हैं। तो इसलिए उनके सिद्धांत का नाम आत्मदर्पण दर्शन का सिद्धांत है। यानी हमारी भूमिकाएं एक दूसरे के बीच अंतःक्रिया के अनुसार, यदि किसी ने आपसे कहा कि बहुत अच्छे हैं तो आप अच्छी भूमिकाओं की तरफ आगे बढ़ेंगे, अच्छाई की तरफ आपकी भूमिकाएं होंगी। और यदि किसी ने कहा कि यह बुरा है तो फिर बुराई की तरफ आगे बढ़ेगा। जैसे कि अपराध शास्त्र में लेबलिंग थ्योरी करके एक सिद्धांत बहुत प्रचलित हुआ कि किसी अपराधी के व्यवहार को यदि एक लेबल दे दिया जाता है तो फिर वह इस दिशा में आगे और अपराध की तरफ बढ़ता जाता है। तो ऐसी कई बातें इस सिद्धांत के माध्यम से, उपागम के माध्यम से सामने आई। विद्यार्थियों, इस पूरी विचारधारा में हमने यह जाना कि प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद इस मान्यता पर आधारित है कि समाज की इकाई व्यक्ति है और व्यक्ति के विचार समाज में निर्मित होते हैं। उसका मन एक सामाजिक निर्मिति है जो गतिशील है, परिवर्तनशील है। तो हम परंपरागत तरीके से अध्ययन न करके बल्कि दिन प्रतिदिन का जो व्यवहार है या अलग-अलग व्यक्ति की जो भूमिकाएं हैं, इसके आधार पर अध्ययन करके किसी निष्कर्ष पर पहुंचें, तभी हम समाज की वास्तविकता को पहचान पाएंगे। लेकिन इस सिद्धांत की अच्छाइयों के साथ कुछ कमियां भी हैं, जैसे लंबे समय तक अनुसंधान और अध्ययन का जो आधार रहा है समाज विज्ञान में, समाजशास्त्र में, यह सिद्धांत उनको अमान्य मानता है। यानी जो परिवर्तन, विकास या संगठन के बारे में जो भी कहा गया, व्यवस्था के बारे में, उसके प्रति इस सिद्धांत का सकारात्मक दृष्टिकोण नहीं है। दूसरी बात यह है कि हर एक विज्ञान में भविष्यवाणी करने का एक आधार होता है, लेकिन इस सिद्धांत के माध्यम से चूंकि मन को एक गतिशील तथ्य के रूप में माना गया और अंतःक्रिया को परिवर्तनशील माना गया, तो भविष्यवाणी करने का सवाल ही नहीं उठता। तो इस तरीके से बहुत हद तक हमने समाज में विविधतापूर्ण जो व्यवहार है कि अलग-अलग व्यक्ति अलग-अलग कैसा व्यवहार करते हैं और समाज की इकाई व्यक्ति है, तो इसको समझने के लिए एक महत्वपूर्ण आधार जरूर इस उपागम से हमें प्राप्त हुआ। लेकिन इसका आशय यह नहीं है कि हमारी शास्त्रीय परंपरा से जो सिद्धांत विकसित हुए वे निरर्थक हैं। आज की कक्षा में बस इतना ही। धन्यवाद।
अभी आप सुन रहे थे समाजशास्त्र विषय पर आधारित ध्वनि कार्यक्रम Pratikatmak Antahkriyavaad। कार्यक्रम की विषय विशेषज्ञ एवं वार्ताकार थीं Dr. Madhavi Lata Dubey. निवेदक थे तरुणकांत भार्गव। इस कार्यक्रम का ध्वनि मुद्रण, संपादन और प्रस्तुतिकरण किया अमर बहादुर यादव ने। ये शैक्षणिक ध्वनि कार्यक्रम Madhya Pradesh Bhoj मुक्त विश्वविद्यालय के इलेक्ट्रॉनिक माध्यम निर्माण और शोध केंद्र EMPRC द्वारा निर्मित किया गया।